नमस्कार दोस्तों, आप सब कैसे हो? उम्मीद करते हैं आप सब बढ़िया होंगे, मस्त होंगे। आज फिर आप सभी के लिए एक और बड़ा अच्छा काम लेकर आए हैं। रेगुलर आप सभी के लिए अच्छे अच्छे बढ़िया बढ़िया काम लाते रहते हैं। इसी बीच आज एक और बहुत बढ़िया काम लेकर आए हैं, जिसको आप अपने गांव से शुरू कर सकते हो, वो भी कम पैसे में, और डिमांड इतनी कि आप इस काम को करते करते थक जाओगे, पर आप पैसा इससे बहुत अच्छा कमाओगे। और इसमें थोड़ी मेहनत है, लेकिन इस काम को अगर आप करते हो और अपनी फैमिली की मदद से भी आप इस काम को कर सकते हो। थोड़ी दिक्कत आएगी, लेकिन इस पैसे से, इस काम से आप पैसा बहुत अच्छा कमा सकते हो। और एक गांव में बहुत ही ज़्यादा चलने वाला व्यापार है। डेली के आप दो हज़ार रुपये से भी आप ज़्यादा कमा सकते हो इस व्यापार से। तो सीधे चलते हैं टॉपिक पे कि आखिर करना हमें क्या है। तो आज जिस business की बात करने वाले हैं वो है पशुपालन business. हाँ दोस्तों, हाँ, आज के समय पे हर एक जगह पे दूध की डिमांड है, चाहे शहर हो या गांव। हर एक व्यक्ति चाहता है कि हमें और बढ़िया दूध मिले, शुद्ध दूध मिले, और चाहे हमें इससे थोड़ा महंगा मिल जाए लेकिन शुद्ध मिले। लेकिन जो बड़ी-बड़ी कंपनियां होती हैं उस जगह से जब वो माल आता है तो उसमें काफ़ी चीज़ें मिलावट होके आती हैं, ना कि जर्मन और शुद्ध नहीं पाया जाता। लेकिन हर एक व्यक्ति चाहता है जो शहर में, क्योंकि ज़्यादातर लोग गांव से शहर की तरफ भाग रहे हैं। जो भी गांव के व्यक्ति हैं वो शहर की ओर भागते जा रहे हैं। तो क्या है कि शहर में हर एक व्यक्ति के पास तो दूध नहीं है, क्योंकि जो भी दूध जाता है वो गांव से जाता है। तो आपको करना क्या है, अगर आपके पास दो लाख रुपए हैं, एक लाख रुपए हैं, तो आप उससे भी इस व्यापार को शुरू कर सकते हो। तो सबसे पहले आज के समय पे आप भैंस पालन पालना बेहतर समझा जाता है, क्योंकि भैंस एक ऐसा पशु है जो दूध निकालने के बाद भी वो बिक जाता है। अगर गाय की बात करें तो गाय अगर जब तक गाय दूध देगी तब तो कोई भी व्यक्ति उसको खरीद लेगा, लेकिन जैसे ही दूध देना गाय बंद कर देगी तो उसको कोई भी नहीं खरीदेगा। लेकिन भैंस एक ऐसा पशु है जो बिकता ही बिकता है, चाहे वो दूध दे या ना दे, या फिर उसके जो बच्चे होते हैं, जैसे पड़े मतलब उसके जो बच्चे होते हैं वो भी बिकते ही ही हैं। तो आपको अगर आप दो लाख रुपए की बात करें तो दो लाख में आपको दो भैंसे से भी ज़्यादा आ जाएंगी, दो पशु से भी ज़्यादा आपके आ जाएंगे, दो से तीन पशु भी आ जाएंगे। अगर आप साठ साठ पैंसठ पैंसठ हज़ार की आप खरीदोगे, जिसमें आपको पैंसठ हज़ार की खरीदी को, जिसमें आपको करीब दस तीस लीटर आपका दूध होगा। हाँ दोस्तों, हाँ तीस लीटर। आपने दो लाख के अंदर अंदर तीस लीटर दूध आपका डेली होगा, दो ही टाइम का, पंद्रह सुबह पंद्रह शाम, तीस लीटर दूध होगा। तीस लीटर दूध होगा तो तीस लीटर अगर आपका पचास रुपये, लेकिन आज के समय पे तो साठ सत्तर भैंस का जो दूध होता है वो सत्तर रुपये से कम में नहीं जाता, सत्तर रुपये लीटर से कम में नहीं जाता। अगर हम मिनिमम रखें पचास रुपये, मिनिमम पचास रुपये, तो दोस्तों तीस लीटर आपका जो दूध है वो तीस लीटर आपका जो दूध है वो पंद्रह सौ रुपये का होगा, पंद्रह सौ रुपये की। महीने की महीने की बात करें तो महीने में आप करीब तीस मतलब पैंतालीस हजार रुपये आप महीने के आप उससे अर्न कर सकते हो, पैंतालीस रुपये अर्न कर सकते हो एक महीने में। अब खर्चे की बात करें, लागत की बात करें, उसकी खान खुराक की बात करें तो पंद्रह हजार रुपये आप खान खुराक में हटा दीजिए, फिर भी आप महीने के तीस हजार रुपये कमा सकते हो मात्र तीन भैंसों से, तीन पशुओं से तीस हजार रुपये आप गांव में रहकर, बिल्कुल गांव में रहकर। और ये बेचने के लिए आपको कहीं भाग दौड़ करने की जरूरत नहीं है, आपके घर पर भी कई व्यक्ति आएंगे लेने के लिए। और आप चाहो तो शहर जाकर शहर से मोटा पैसा कमा सकते हो। अगर आप शहर जाओगे और डेयरी पे देने जाओगे, आज के समय पे तो गांव-गांव में डेयरी उपलब्ध है, तो वहां आपको सत्तर रुपये लीटर और ज़्यादा रुपये लीटर भी आपका बिक जाएगा। लेकिन अगर आप मोटा मोटे की बात करें तो भी आप तीस हजार रुपया महीने की आसानी से कमा सकते हो, शहर जाने की कोई ज़रूरत नहीं है। अगर थोड़ा सा दिमाग लगाते हो तो गांव में ही बहुत पैसा है, बस कमाने का जरिया आना चाहिए, तरीका आना चाहिए, बस पैसे कमाने का हुनर होना चाहिए। तो अगर आपके पास पैसा है तो आप सही जगह पे उनको इन्वेस्ट करिए और पशुपालन करके देखिए, इससे व्यापार बहुत अच्छा है। तो आज के व्यापार में हम आप लोगों को इसी business के बारे में बताने आए थे। आप लोगों को आज का ये वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। तो नमस्कार, जय हिंद।